क्या भाई आप लोग ऐसा क्यों कर रहे हो? जितने भी स्टूडेंट है इतना डिप्रेशन में क्यों जा रहे हो? ये प्री बोर्ड एग्जाम है, मॉक टेस्ट परीक्षा है, आपका भविष्य वाला बोर्ड एग्जाम नहीं है। इतना आप लोग मैसेज कर रहे हो, उस मैसेज को देखकर पढ़कर मेरे दिमाग में टेंशन हो गया कि आखिर स्टूडेंट ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्यों सोच रहे हैं। कल एग्जाम है अगर आपका मॉक टेस्ट या फिर प्री बोर्ड या फिर परसों है और आपकी तैयारी नहीं हुई है, आप आज इतना डिप्रेशन में चल जा रहे हो, एक से दो दिन में हम अच्छे से तैयारी करके मॉक टेस्ट के एग्जाम को अच्छे से दे पाओगे, नहीं दे पाओगे? आखिर ऐसा आप लोग क्यों कर रहे हो? आखिर ऐसा आप लोग डीमोटिवेट क्यों हो रहे हो? इतना टेंशन क्यों लेना? मैंने आपको हर एक एग्जाम में बताया है कि कभी भी एग्जाम को लेकर टेंशन नहीं लेना है। अरे नहीं पढ़ा नहीं पढ़ा, लेकिन आपको टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि टेंशन अगर लोगे जो भी आपने कुछ पढ़ा है वो सारा दिमाग से निकल जाएगा। डीमोटिवेट होकर आप डिप्रेशन में चल जाओगे, पता नहीं क्या हो जाएगा आपके साथ। प्लीज़ प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, आप डीमोटिवेट मत होइए। ये आपका फाइनल बोर्ड एग्जाम नहीं है, ये प्री बोर्ड एग्जाम है, मॉक टेस्ट एग्जाम है, ठीक है। मेरे भी ऑफलाइन के ट्यूशन में स्टूडेंट पढ़ने वाले हैं, लेकिन मैंने उन्हें बताया टेंशन नहीं लेना है। वो लोग भी नहीं पढ़े, अच्छे से तैयारी नहीं करे, लेकिन वो लोग मॉक टेस्ट या फिर प्री बोर्ड एग्जाम अच्छे से देकर आ रहे हैं। क्या होगा, कम ही नंबर आएगा ना, ज़्यादा से ज़्यादा फेल हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। आपको इस प्री बोर्ड एग्जाम से, इस मॉक टेस्ट से आपको सीखना है कि मैंने जो गलतियां की वो गलतियां हम लोग अब नहीं करेंगे, ठीक है। तो आप लोग इतने डिप्रेशन में नहीं जाइए। चलिए हम लोग बात करते हैं कि मॉक टेस्ट एग्जाम जो है, चाहे जिनका कल हो, चाहे परसों हो, चाहे एक सप्ताह के बाद हो, चाहे एक सप्ताह के अंदर में हो, चाहे जो भी सब्जेक्ट हो, चाहे किसी भी क्लास का एग्जाम हो, एट से लेकर ट्वेल्थ तक, सभी विद्यार्थी ध्यान देना, आपको सबसे पहले टेंशन नहीं लेना है कि ये एग्जाम की तैयारी नहीं हुई तो कैसे लिखेंगे। आप अपने माइंड से टेंशन को निकाल दीजिए। टेंशन को निकालने के बाद आपको क्या करना है वो ध्यान से समझिए। अभी क्या करना है आपको वो ध्यान से समझिए। आपके पास अगर गेस पेपर अवेलेबल हो या फिर Question bank अवेलेबल हो तो आप क्या कीजिए, Question bank से 2022 के, 2021 के, 2020 के या फिर जितने प्रीवियस ईयर तक आपके अंदर कैपेसिटी है एक दो दिन में क्वेश्चन करने की, वो सारे क्वेश्चन कंप्लीट कीजिए। और साथ ही साथ जो भी आपके पास गेस पेपर है, पुराना हो चाहे नया हो, उससे आप क्वेश्चन अच्छे से कंप्लीट कर लीजिए जितना हो सके। मैं नहीं बोल रहा हूँ कि एक दिन में दो दिन में आप पूरा गेस पेपर कंप्लीट कर लोगे, जितना हो सके जो भी सब्जेक्ट का आप उसको कंप्लीट कीजिए, उसको लिखिए। उसके बाद आप एग्जाम हॉल में जाइएगा तो आपको क्या करना है वो ध्यान से समझिए। आपके सामने क्वेश्चन पेपर होंगे, क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन पढ़ के आपको डिप्रेस नहीं होना है कि ये क्वेश्चन नहीं आता है। अगर ये हालत प्री बोर्ड में है तो फिर बोर्ड एग्जाम में क्या होगा, डिप्रेस एक जरा सा भी नहीं होना है। आपको जो क्वेश्चन आएगा वही क्वेश्चन आप अच्छे से फिल कीजिएगा, अच्छे से बनाइएगा, साफ सुथरा लिखिएगा, टेंशन नहीं लीजिए। ये जो आपका प्री बोर्ड है या फिर मॉक टेस्ट है उसकी कॉपी अच्छे से उतना चेक नहीं होंगे, आपके ही स्कूल के टीचर चेक करेंगे, आपके गलतियों को बताएंगे कि ये गलतियां कर रहे हो, बोर्ड में नहीं करो, ठीक है। आपके अंदर भी एक अनुभव होगा कि हाँ हमने यहाँ तक नहीं पढ़ा है, ये चीज़ हमें पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो आप लोग डिमोटिवेट मत होइए। और साथ ही साथ Question bank के या फिर गेस पेपर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाले पीडीएफ जो भी सब्जेक्ट के आपको चाहिए, टेलीग्राम में आप मैसेज कीजिए, मैं आपको Question bank के पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराऊंगा और भी सब्जेक्ट के पीडीएफ प्रोवाइड कराऊंगा। कोशिश करूंगा कि ताकि प्री बोर्ड एग्जाम में आपको फायदा हो सके, आपको इस वीडियो को बनाने का मकसद मेरा यही था कि आप लोग प्लीज़ टेंशन मत लीजिए, आप अपने बोर्ड एग्जाम पर ही फोकस कीजिए, मॉक टेस्ट है, बस सोचिए कि ये हंसी खुशी में एग्जाम देना है और बिंदास एग्जाम लिख कर आइए, आप चिंता ना करें। आप टेंशन लोगे तो आपका एग्जाम हंड्रेड परसेंट खराब होने वाला है। आई होप कि आप लोग के दिमाग से बहुत सारे टेंशन जो भी होंगे वो सारे टेंशन खत्म हो गए होंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को तो अब तो सब्सक्राइब कर लीजिए, कि पढ़ाते तो हर कोई है जान लीजिएगा, लेकिन आपको मोटिवेट हर कोई नहीं कर पाएगा, आपको सही डायरेक्शन हर कोई नहीं बता पाएगा, ठीक है। इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय झारखंड।